Hey guys, how are you? Hope that your physics is improving day by day. तो आज हम लोग स्टार्ट करते हैं न्यू टॉपिक वर्क डन। अपने Notes में पेज नंबर ट्वेल्व पे जाएंगे, वर्क डन के बारे में सीखेंगे। वर्क डन के बारे में क्या-क्या जानना है, कितने टाइप का वर्क डन होता है, वो आप सब अच्छे से समझेंगे। जो लोग मैकेनिक्स को नहीं पढ़े हैं वर्क डन, कोई बात नहीं, आज अच्छे से ध्यान से देखिए, आप लोग का पक्का वर्क, वर्क डन से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन होगा लगभग हो ही जाएगा। आज देखते हैं, अच्छे से समझते हैं। मान लेते हैं ये electric field है, यहाँ पे किसी चार्ज पार्टिकल को रखा जाता है और यहाँ पे इसका वेलोसिटी जीरो रखते हैं, इसको पकड़े हुए हैं रेस्ट में, ये पॉइंट नंबर वन है। तो इस पे फोर्स लगेगा, ये फोर्स लगेगा F equal to Q into E, ठीक है। अब इस पार्टिकल को छोड़ देते तो धीरे धीरे आगे बढ़ने लगता, वेलोसिटी तेज होते लगता, यहाँ पे वेलोसिटी पॉइंट टू पे रहता तो पॉइंट टू पे आने के बाद इसका कुछ वेलोसिटी ज़्यादा हो जाता, लेकिन ऐसा नहीं कर रहे हैं। ये पार्टिकल पॉइंट वन पे है, चार्ज पार्टिकल, इसको हाथ से पकड़े हुए हैं और पकड़ कर यहाँ लेकर गए हैं। पार्टिकल को ध्यान से देखिए, छोड़े नहीं है, इसको पकड़े हुए हैं तो यहाँ वेलोसिटी जीरो है, पकड़ कर यहाँ लेकर गए हैं इसको, तो यहाँ पे वेलोसिटी कितना हो गया, यहाँ भी जीरो हो गया वेलोसिटी। इसको पकड़ कर लेकर गए यहाँ रेस्ट में, यहाँ भी रख दिए रेस्ट में, ठीक है। तो यहाँ पे कितने तरह का वर्क हुआ हम लोग को ढूंढना है, कौन कौन सा वर्क किया है, कौन कौन सा फोर्स लगा है। तो यहाँ पे हम एक बात कहेंगे ये कि एक वर्क इलेक्ट्रिक फोर्स, ये जो फोर्स लग रहा है डिस्प्लेसमेंट भी हो रहा है तो इलेक्ट्रिक फोर्स कर रहा है, तो हम कह सकते हैं कि ये जो electric field है यही ना electric field फोर्स लगाता है, तो हम कहेंगे electric field वर्क किया या इलेक्ट्रिक फोर्स वर्क किया, तो इसको बोलेंगे work done by electric force, work done by electric force या work done by electric field. एक वर्क ये हो गया, और भी कोई वर्क हुआ तो इस चार्ज को या इस पेन को हम हाथ से पकड़कर यहाँ लेकर गए हैं, यदि हम खुद हाथ से यहाँ लेकर पकड़ कर गए तो एक हम भी तो काम किए, ये छोड़ देते तो मूव करते चला जाता वेलोसिटी के साथ, लेकिन नहीं, हम इसको पकड़कर यहाँ से यहाँ लेकर गए हैं तो एक काम एक्सटर्नल एजेंट या हम किए हैं, पर्सन किया है, या हो सकता है कोई मशीन यहाँ से यहाँ लेकर जाए, तो एक काम और होता है, वो हो गया एक्सटर्नल एजेंट का। एक्सटर्नल एजेंट में कौन कौन हो गया, पर्सन, कोई क्रेन, कोई मशीन, तो सबको सारे को एक्सटर्नल एजेंट बोलते हैं। यानी कितने तरह का काम हुआ है, एक electric field का और एक एक्सटर्नल एजेंट का। ऐसा ही सिचुएशन एक और क्रिएट करते हैं ग्रेविटेशनल फील्ड में। सपोज कीजिए ये ग्राउंड है, ग्रेविटेशनल फील्ड, ये अर्थ है, ये ग्राउंड है, और यहाँ पे एक बॉक्स रखा हुआ है, एक कूली है, ये कूली इस बॉक्स को अपने सर पे रख लेता है यहाँ लाकर, इसका हाइट कूली का एच है, इसका मास बॉक्स का एम है। तो ये बताइए कि ये पॉइंट नंबर वन है इनिशियल पोजीशन, यहाँ पे ये जो बॉक्स है रेस्ट में है, वेलोसिटी इसका जीरो है। जब अपने सर पे रख लिया तो यहाँ भी इसका वेलोसिटी जीरो है। अभी यहाँ पे बताना है कि कितने तरह का काम हुआ। तो एक तो काम ग्रेविटेशनल फोर्स नीचे की तरफ लगेगा, ग्रेविटेशनल फील्ड है ना, एमजी नीचे की तरफ लगेगा, तो एक तो वर्क हो गया ग्रेविटेशनल फील्ड का, एमजी का, एमजी के जगह पे ग्रेविटेशनल फील्ड भी लिख सकते हैं। एक तो हो गया वर्क ग्रेविटेशनल फील्ड का, और दूसरा वर्क ये स्कूली का, इसको उठाकर ऊपर लेकर गया है तो यही ना आदमी है, पर्सन है, तो ये हो गया एक्सटर्नल एजेंट का। तो ये देख लीजिए दोनों सिचुएशन बिल्कुल सिमिलर है। तो यहाँ दो तरह का, एक ग्रेविटेशनल, ग्रेविटेशनल फील्ड का वर्क हुआ और एक एक्सटर्नल एजेंट का वर्क हुआ, दो तरह का यहाँ भी काम हुआ। जैसे ही इस पार्टिकल को उठा के अपने सर पे रखता है, तो उठा के जब सर पे रखता है तो एक तो ये जो ग्रेविटेशनल फील्ड है या एमजी है, ग्रेविटेशनल फोर्स, ग्रेविटेशनल फील्ड या एमजी, ये सारा कुछ एक ही है। तो एक तो फील्ड का वर्क है जो कि ग्रेविटेशनल फील्ड का है, और एक वर्क कुली किया है, अपने उठा के अपने सर पे रख रहा है, कुली अपने सर पे रख रहा है, तो एक वर्क हो गया एक्सटर्नल एजेंट का। इसी को बोलते हैं external agent, person, crane, machine, किसी का भी ये वर्क डन है। बिल्कुल सेम दोनों में सिचुएशन है। यहाँ पे जब किसी चार्ज पार्टिकल को पकड़कर यहाँ से यहाँ लेकर गए तो यहाँ भी दो तरह का काम होता है, एक इलेक्ट्रिक फील्ड का, जिस तरह से ग्रेविटेशनल फील्ड का वैसे ही इलेक्ट्रिक फील्ड का है, और दूसरा एक्सटर्नल एजेंट का, क्योंकि यहाँ से यहाँ उठाकर लेकर गए हैं। अभी एक चीज और हम लोग देखते हैं, कभी भी वर्क होगा, कंप्लीट वर्क कब कहा जाएगा, जब इस पेन को उठाकर यहाँ से यहाँ लेकर जाएं, तो यहाँ से उठा रहे हैं तो यानी वेलोसिटी कितना है इसका जीरो, और यहाँ से उठाकर दूसरे जगह लेकर जा रहे हैं तो यहाँ भी वेलोसिटी कितना है, जीरो है। कंप्लीट काम तब माना जाएगा जब यहाँ रेस्ट में है और इसको उठा के कहीं रेस्ट में रख दिया, जिसको कंप्लीट वर्क बोलते हैं। इसका मतलब ये है कि इनिशियल और फाइनल ये दोनों वेलोसिटी जीरो होगा तभी कंप्लीट वर्क बोला जाएगा। और यहाँ भी इनिशियल वेलोसिटी और फाइनल वेलोसिटी जब कूली अपने सर पे रख दिया, बीच में तो वेलोसिटी होगा, लेकिन जब यहाँ और यहाँ फाइनल जब कंप्लीट हो गया काम, यानी सर पे जब रख दिया, तो यहाँ भी वेलोसिटी जीरो और यहाँ भी वेलोसिटी जीरो। ठीक है, अभी तक देखिए हम लोग बोर्ड पर क्या-क्या सीखे। कभी भी किसी सामान को एक जगह से दूसरे जगह लेके जाया जाए, जैसे ये केस या ये केस, तो दो तरह का वर्क होता है, एक फील्ड का, फील्ड में इलेक्ट्रिक फील्ड और एक हो गया ग्रेविटेशनल फील्ड, और दूसरा एक्सटर्नल एजेंट का। एक्सटर्नल एजेंट में कौन होगा, एक पर्सन होगा, आदमी जो उठा के लेके गया होगा, या फिर कोई मशीन होगा, सामान होगा, जैसे क्रेन, बड़ा बड़ा क्रेन होता है जो लेकर जाता है। तो दो तरह का काम होता है, एक फील्ड का, एक एक्सटर्नल एजेंट का, एक फील्ड का, एक एक्सटर्नल एजेंट। इस फील्ड को इलेक्ट्रिक फील्ड और इस फील्ड को ग्रेविटेशनल फील्ड बोलते हैं। ठीक है, हम लोग आगे जब वर्क एनर्जी पढ़ेंगे, वर्क एनर्जी मैकेनिक्स में पढ़ना है, तो उसमें एक थ्योरम है, total work done टोटल वर्क डन बराबर चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। तो कितने तरह का वर्क अभी हुआ है, ये दोनों वर्क हुआ है, वर्क डन इलेक्ट्रिक फील्ड का plus work done external agent का बराबर change in kinetic energy. Initial kinetic energy zero, बाद में भी काइनेटिक एनर्जी जीरो, तभी बोला जाता है कि कंप्लीट काम हो चुका, यानी कि चेंज इन काइनेटिक एनर्जी कितना हो गया, जीरो। सेम चीज यहां भी करेंगे, work done by gravitational force या mg plus work done external agent बराबर चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, और काइनेटिक एनर्जी यहाँ भी जीरो, यहाँ भी जीरो, तो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी भी कितना हो गया, ये भी जीरो। बिल्कुल सिमिलर जो मैकेनिक्स में फार्मूला होता है वही फार्मूला यहाँ पे है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे और देखेंगे यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड का, इलेक्ट्रिक फील्ड का या इलेक्ट्रिक फोर्स का जो वर्क डन होगा हमेशा याद रखिएगा माइनस डेल्टा यू, फील्ड का, इलेक्ट्रिक फील्ड हो या ग्रेविटेशनल फील्ड हो, फील्ड का वर्क कितना होगा, minus delta U. Delta U मतलब चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी। यहाँ भी फील्ड है, यहाँ भी वर्क डन हो गया माइनस डेल्टा यू। ठीक है, ये माइनस डेल्टा यू, इसको माइनस डेल्टा यू रख दें तो इधर साइड में जाएगा, ये माइनस डेल्टा यू इधर जाएगा तो कितना हो जाएगा, ये plus delta U. Minus delta U को रख दें तो इतना कि ये क्या हो जाएगा, प्लस डेल्टा यू, ये हो जाएगा प्लस डेल्टा यू। सेम चीज ये माइनस डेल्टा यू को यहाँ रख दें तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा प्लस डेल्टा यू। इसमें आगे बढ़ेंगे, ये फॉर्मूला है हमारे पास डेल्टा यू बराबर क्यू डेल्टा भी, यहाँ भी डेल्टा यू बराबर क्यू डेल्टा भी, ये सब फॉर्मूला हो जाएगा। तो हम लोग बोर्ड पे एक बार देख लीजिए ये सब क्या क्या है। Notes में ये सारा बात लिखा हुआ है, इसको नहीं लिखा गया है तो इसको हम लोग समझाएंगे अच्छे से, फिर से बोर्ड पे समझाएंगे, आप इसको देख लीजिएगा, एक बार बोर्ड पे देख लीजिए। ठीक है, यहाँ पे देखते हैं। अभी हम लोग को मैकेनिक्स में कुछ पढ़ना होता है जो आप लोग को याद भी होगा कि जब कुली अपने सर पे किसी बॉक्स को रख ले तो कितना काम करना पड़ा। तो काम कितने तरह का है, दो तरह का, एक फील्ड का जिसको ग्रेविटेशनल फील्ड बोलते हैं या एमजी का ग्रेविटेशनल फोर्स बोलते हैं, एक इसका काम और एक एक्सटर्नल एजेंट का। आपसे पूछा है कि कूली कितना काम किया, ये जो कूली अपने सर पे रखता है तो वर्क डन बाय कूली कितना है, ये कूली कितना काम किया, तो कूली क्या हो गया, एक्सटर्नल एजेंट हो गया। कूली क्या है, एक्सटर्नल एजेंट है, पर्सन है, फील्ड तो नहीं ना है। तो कूली का काम पूछ रहा है मतलब एक्सटर्नल एजेंट का पूछ रहा है। इसका फॉर्मूला क्या हो गया, डेल्टा यू। डेल्टा यू मतलब final minus initial. Final potential energy क्या है, जब अपने सर पे रख लिया तो एच हाइट ऊपर चला गया ग्राउंड से, तो इसका final potential energy M G H, H height ना है, और इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी कितना है, जीरो, तो यही फॉर्मूला हो गया एम जी एच। तो वर्क डन बाय कूली कितना आ गया, एम जी एच।
यही पूछा जाता कि जब अपने सर पे रख रहा था, इतना दूर गया, तो work done by gravitational force M G ये कितना होगा, तो ये हो जाता माइनस डेल्टा यू, या माइनस डेल्टा यू है तो ये हो जाता माइनस फाइनल, फाइनल कितना है M G H minus zero, यानी कि ये आंसर आ जाता माइनस एम जी एच, ये आंसर आ जाता माइनस एम जी एच। तो हम लोग देख लीजिए मैकेनिक्स में जब पढ़े होंगे इसी चीज़ को कि कुली अपने सर पे रखता है तो कितना वर्क करेगा, तो वो हम लोग कहते एफ डॉट एस से करते होंगे। वर्क डन का मतलब एफ डॉट एस, तो उससे करने में काफ़ी टाइम लगता है, लेकिन सीधा आप एनर्जी के फॉर्म में करें, वर्क डन निकालना हो एनर्जी के फॉर्म में तो जल्दी से सॉल्व हो जाएगा चीज़। तो यहाँ पे देख लीजिए दोनों वर्क निकालनी, एम जी का work minus M G H और कुली का work plus M G H, minus और प्लस दोनों मिलकर कितना बन जाएगा, जीरो बन जाएगा। तो ये मैकेनिक्स में हम लोग को पढ़ना था, बस रिकॉल आपको करा रहे थे कि ऐसे ऐसे पढ़ना होता है। अभी हम लोग यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग फिर से फार्मूला लिखते हैं, इधर का जो डिस्कशन किए, work done by electric field और work done by external agent. Work done by electric field हो गया माइनस डेल्टा यू और एक्सटर्नल एजेंट या पर्सन उसका हो गया प्लस डेल्टा यू। इसका formula minus Q delta V, इसका फार्मूला क्यू डेल्टा वी। अब इसको अच्छे से समझते हैं, ये माइनस डेल्टा यू है तो इसको हम लिख सकते हैं ऐसे भी minus U final minus U initial, या इसको ऐसा लिख सकते हैं minus Q V final minus V initial. जैसे इसको लिखें वैसे भी इसको भी लिख सकते हैं, लेकिन हमको समझने के लिए जो सबसे काम का है बात ये, ये कौन सा क्यू है, यहाँ पे आके देखिए कौन सा क्यू है, ये वाला क्यू है, यानी कि वो उस फार्मूले में, इन दोनों फार्मूला में जो क्यू दिख रहा है ये दोनों, वो कौन सा चार्ज है जिसको लेकर एक जगह से दूसरे जगह गया गया है। मतलब कि जिस चार्ज को लेकर मूव किए हैं, जिस चार्ज को लेकर मूव किए हैं, वो चार्ज इन दोनों के फार्मूला में यहाँ पे जाने वाला है। ये दोनों जो चार्ज दिख रहा है वो चार्ज है जो मूव किया है, लेकर हम लोग कहीं गए हैं। तो इसमें कौन सा चार्ज था, ये चार्ज था। तो एक बार ये सब फार्मूला को देखिए, फिर इसका इस्तेमाल करना हम लोग सीखेंगे। ठीक है, अपने Notes में पेज नंबर 12 के नीचे जाइएगा तो एग्जाम्पल होगा, उस एग्जाम्पल को आप लोग देखिए, बोर्ड पे समझ लेते हैं पहले, फिर बाद में Notes को भी देख लेंगे। इस तरह से क्वेश्चन है, एग्जाम्पल, दो चार्ज है क्यू वन क्यू टू, दोनों का डिस्टेंस आर है, आर वन है, इनिशियल डिस्टेंस आर वन है। इसको क्या किया, इस चार्ज को यहाँ से इस पोजीशन से इस पोजीशन पे लाकर रख दिए हैं, यानी कि इस, इस पोजीशन से, इसको इनिशियल पोजीशन बोल सकते हैं, इनिशियल पोजीशन यहाँ था इस चार्ज का, इसको उठाएँ और यहाँ पे रख दिए, ये फाइनल पोजीशन हो गया। तो initial distance R, R one था, अब इन दोनों के बीच, पहले डिस्टेंस इन दोनों के बीच आर वन था, अभी डिस्टेंस इन दोनों के बीच मान लेते हैं कि आर टू हो गया।
तो सिचुएशन को फिर से समझते हैं। जैसे टेबल एक है, एक टेबल पे ही दोनों चार्ज को रखा हुआ था, Q1 Q2 को एक टेबल पे रख दिया था, फिर Q2 को उठाकर यहाँ से यहाँ रख दिए, एक टेबल पे दोनों रखा था, इसको उठाकर यहाँ से यहाँ रख दे, तो ये हो गया कैसा, फाइनल पोजीशन, और ये Q2 का ये पोजीशन कैसा हो गया, इनिशियल पोजीशन हो गया। अब आपसे पूछ रहा है फाइंड द वर्क डन, आपसे पूछा कि ऐसा करने में कितना काम करना पड़ा, मतलब उठा के उसको रखने में कितना काम करना पड़ा। तो दो तरह का काम हम लोग पढ़ चुके हैं, वर्क एक इलेक्ट्रिक फील्ड का और एक एक्सटर्नल एजेंट का, आदमी का, पर्सन का, मशीन का। तो ये दो तरह का वर्क है, ये दोनों, इसका फॉर्मूला क्या था, माइनस डेल्टा यू, और इसका फार्मूला प्लस डेल्टा यू। तो अब दोनों अलग अलग नहीं निकालेंगे, ये जो निकलेगा माइनस डेल्टा यू, यदि ये पूछेगा तो इसका माइनस का प्लस बता देंगे। तो ठीक है, हम लोग एक ही निकाल लेते हैं, इसी को सॉल्व करते हैं, दोनों निकालने का जरूरत नहीं है, इसी का उल्टा हो जाएगा, माइनस में बस हो जाएगा। इलेक्ट्रिक फील्ड का work done minus delta U, और एक फार्मूला होता है माइनस क्यू डेल्टा वी, इसी का फार्मूला ये भी होता है। इन दोनों ही फार्मूला से सॉल्व करेंगे। माइनस डेल्टा यू मतलब final minus initial minus final, final potential energy, final position कहाँ पे, यहाँ पे, तो यहाँ पे रख दिया तो पोटेंशियल एनर्जी किसके किसके बीच, इसके और इसके, इन दोनों के बीच का पोटेंशियल एनर्जी फाइनल है। तो फाइनल लिखवाइए कितना, K Q one Q two by R two minus initial potential energy क्या है, यहाँ इन दोनों के बीच का इनिशियल है, तो ये हो गया K Q one Q two by R one. इसको सॉल्व कर लेंगे, जो आएगा आंसर आ जाएगा। ठीक है, अब इस मेथड में जाइए, इस फार्मूला से जाते हैं, माइनस, इस फार्मूला जाते हैं, माइनस क्यू, कौन सा क्यू लिखना है, ये कौन सा क्यू होता है याद कीजिए, ये वो चार्ज होता है जिसको मूव किया जाता है लेकर। इसमें किसको मूव किए हैं, Q2 को उठा के यहां से यहां लेके गए हैं, यानी इस फार्मूला में Q के जगह पे कौन सा आएगा, Q2, V final minus V initial minus Q2 V final. Final position ये है, तो यहाँ पे पोटेंशियल चाहिए, तो इसके वजह से तो नहीं ना होगा, इसके कारण तो इनफाइनाइट आ जाएगा, तो इसके कारण नहीं चेक करना है, यहाँ पे पोटेंशियल चेक करना तो किसके वजह से, इसके वजह से, इसके वजह से यहाँ पे पोटेंशियल कितना है, तो कितना लिखेंगे के क्यू वन बाई ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा R two minus K initial potential, initial ये है तो इसके कारण नहीं, यहाँ, यहाँ पे पोटेंशियल चाहिए तो किसके वजह से, इसके कारण कितना पोटेंशियल है, ये दूसरे वाले के कारण, इसको तो लेकर मूव कर ही रहे हैं, तो इसके कारण पोटेंशियल नहीं खोजेंगे, इसके कारण नहीं खोजेंगे, इसके कारण पोटेंशियल कितना है यहाँ पे, तो K Q one by R one. अभी क्या है, इस Q2 को अंदर लेके चले जाएं, इस Q2 को अंदर लेके चले जाएं, तो दोनों फार्मूला क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा। देख लीजिए Q1 Q2 अंदर चले, माइनस आगे है तो यहाँ भी माइनस आगे है, Q2 अंदर चला जाए तो Q1 Q2 by R two होगा, आर टू होगा, तो बिल्कुल सेम है दोनों, सेम आना भी चाहिए।
क्योंकि ये फार्मूला भी काम करता है और ये फार्मूला भी काम करता है, दोनों से बनता है क्वेश्चन। बस ध्यान बस इस बात का रखना था कि ये कौन सा क्यू लेते हैं जिसको, जिसको लेकर मूव किए हैं, यानी क्यू टू, तो यहाँ पे क्यू टू जाएगा फार्मूला। एक बार इसको देख लीजिए और Notes में लिखा हुआ है, आप Notes को भी देख सकते हैं। ठीक है, अपने Notes पे नेक्स्ट एग्जाम्पल है उसको देखते हैं, बोर्ड पे समझते हैं। जैसे इस तरह का क्वेश्चन दिया हुआ है, दो चार्ज है Q1 Q2, दोनों के बीच का डिस्टेंस r है। एक टेबल पे, एक टेबल पे दो चार्ज को रख दिया गया, डिस्टेंस r है। फिर दोनों को उठाकर, दोनों को, एक को नहीं, इसको भी इन्फिनिटी पे, इसको भी इन्फिनिटी पे, यानी कि दोनों को खींच के इन्फिनिटी पे कर दिया गया। दोनों यहाँ पे रखा हुआ था चुंबक, चुंबक हो चार्ज हो, दोनों को उठाकर कहाँ कर दिया गया, इन्फिनिटी पे। इन्फिनिटी कहने का मतलब दूर दूर कर दिया गया, यानी कि इसको भी खींचकर Q2 को कहाँ कर दिया गया, इन्फिनिटी पे, और इसको भी खींचकर Q1 को इन्फिनिटी पे कर दिया गया। इसी को कहा जाता है इन दोनों को पुल करना, pulling them to infinite separation. दोनों को पुल करके इनफाइनाइट सेपरेशन पर लेकर चले गए। कह रहा है कि ऐसे केस में वर्क डन बाय पर्सन कितना होगा, आदमी कितना काम करेगा। देखिए Notes में आपको लिखा है work done by person in pulling them to infinite separation, इसको भी खींच करके पुल करके इन्फिनिटी पर लेके जाएंगे। तो इसमें पूछ रहा है कि कितना वर्क करना पड़ेगा, तो वर्क किसका पूछ रहा है, work done by person. Person कहने का मतलब एक्सटर्नल एजेंट, इसका वर्क। तो एक्सटर्नल एजेंट का वर्क डन का फॉर्मूला हम लोग पढ़ चुके हैं, प्लस डेल्टा यू की minus delta U, plus delta U, और दूसरा इसी का फार्मूला क्यू डेल्टा वी। ये दोनों से ही सॉल्व करके देखते हैं। ये डेल्टा यू हो गया final minus initial, final potential. Final कहाँ पे है, फाइनल ये पोजीशन है, इसको खींचकर यहाँ लेके गए थे, इसको खींचकर यहाँ लेके गए थे, तो फाइनल में इन दोनों के बीच का डिस्टेंस तो इन्फिनिटी हो गया, तो कोई एनर्जी नहीं बनेगा, तो फाइनल पोटेंशियल तो जीरो, क्योंकि फॉर्मूला में क्या होता है वन बाई आर होता है, क्यू वन क्यू टू बटा आर, आर तो इन्फिनिटी हो गया, तो फाइनल पोटेंशियल जीरो हो गया, ये वाला तो जीरो हो गया, माइनस इनिशियल, इनिशियल तो यही ना कंडीशन है, इनिशियल ये है कंडीशन, ये इनिशियली टेबल पे ऐसे रखा हुआ था, तो इनिशियल ये डिस्टेंस भी है, फॉर्मूला हो गया के क्यू वन क्यू टू बटा आर, यानी आंसर आ गया माइनस के क्यू वन क्यू टू बटा आर। ये देखिए वर्क डन जो एक्सटर्नल एजेंट का है यानी पर्सन का है, वो आंसर कैसा आ रहा है, माइनस में आ रहा है। यदि इसको खींच के इन्फिनिटी पर लेके जाया जाए तो आंसर माइनस में आएगा। चलिए इस फार्मूला से तो हो गया, इस फार्मूला से हो गया, नीचे वाले फार्मूला से देखते हैं कि बनता है कि नहीं। इससे क्यू डेल्टा भी, क्यू कौन सा होता था जिसको लेकर मूव करते थे, इसमें किसको लेकर मूव किए, इसको क्या या इसको, दोनों को, इसको भी लेकर गए और इसको भी लेकर गए, यानी इसमें बस वही क्यू लिखाता था इस फॉर्मूला में जिसको लेकर गए हैं, और यहां तो दो दो गया है, तो किसको लिखें। तो अब हम बोलेंगे कि ये फॉर्मूला काम नहीं करेगा, ये फॉर्मूला नहीं लगाएंगे, ये फॉर्मूला तब लगाएंगे जब एक चार्ज मूव करे, कहीं से कहीं जाए। ये चार्ज अकेला यदि एक चार्ज होता क्यू, ये चार्ज सिर्फ मूव करता ये वाला, तो हम लोग ये फॉर्मूला लगा सकते थे। लेकिन यहाँ पे एक चार्ज इधर गया है, दूसरा चार्ज इधर गया है, यानी जब चार्ज ज्यादा मूव करने लगे, दो तीन चार्ज, तो ये फॉर्मूला नहीं लगेगा। ये सिर्फ तब लगेगा जब एक चार्ज मूव करे, तभी तो फॉर्मूला यहाँ पे क्यू डालेंगे। यहाँ पे अभी क्या डालें, क्यू टू डालें कि क्यू वन डालें, दिक्कत हो रहा है। तो यहाँ से एक रिजल्ट पे पहुंच रहे हैं जिसको आप लोग दिमाग में डाल लीजिए, Notes होगा, Notes में लिख लीजिएगा कि चार्ज का मूवमेंट दो या उससे ज्यादा हो तो क्यू डेल्टा वी से नहीं सवाल बनाएंगे। क्वेश्चन को सॉल्व किससे करेंगे, डेल्टा यू से करेंगे। इस बिल्कुल आसानी से हो जाएगा, U F minus U I करना है, पोटेंशियल एनर्जी का चेंज करना है, सॉल्व कर देना है। तो ध्यान से Notes में आप लिख लीजिए कि चार्ज का मूवमेंट दो या उससे ज्यादा हो तो डेल्टा यू से बनेगा, अकेला हो सिंगल तो दोनों से बनेगा। अभी दोनों से यदि सिंगल चार्ज हो, एक चार्ज कहीं से कहीं गया हो, तो ये दोनों लग जाएगा फॉर्मूला, अकेला चार्ज रहेगा तो ये भी लग जाएगा। तो इन दोनों में से कौन सा लगाएं जिससे जल्दी बन जाए, तो बस इसको लगाइएगा। जब सिंगल चार्ज मूव करे तो दोनों से क्वेश्चन बनेगा, लेकिन इससे बनाइएगा क्यू डेल्टा वी से, आसानी से क्वेश्चन बनेगा, जल्दी बनेगा, कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन बहुत आसानी से बनेगा। और आप देखिएगा कि आपको जितना भी क्वेश्चन आपको लास्ट टेन ईयर में पूछा गया इंडिया में, वो लगभग सिंगल चार्ज को मूव कराए, एक चार्ज को कहीं से कहीं लेकर गया है। तो एक चार्ज में ये वाला फॉर्मूला सबसे सटीक है, बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। देखेंगे क्वेश्चन जब करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये क्वेश्चन इससे बनाना बहुत आसान होता है। लेकिन जब चार्ज दो या उससे ज़्यादा मूव करे, कितना था यहाँ दो, ये दोनों मूव कर गया, तब इससे नहीं बनाएंगे, तब इससे सॉल्व करेंगे। क्लियर है? आप Notes में एक बार लिख के देख लीजिए इसको, ठीक है। कभी-कभी अब ऐसा ऐसा क्वेश्चन रहेगा आपको कि find the work done by electric field, तो हम लोग निकाल लेंगे minus delta U. Find the work done by person या एक्सटर्नल एजेंट, तो प्लस डेल्टा यू। यदि क्वेश्चन में सिर्फ बोले कि फाइंड द वर्क डन, ये नहीं बोले कि पर्सन का वर्क डन कि इलेक्ट्रिक फील्ड का वर्क डन, तो किसका निकालना होगा? तो कभी भी आपसे कोई सवाल पूछे, जैसे ये पेन है, ये पेन कहीं से कहीं गया, तो अपने से तो गया नहीं, हम लेकर गए, पेन को छोड़ दें तो नीचे चला गया, पेन को छोड़ दे तो एमजी वर्क कर रहा है, लेकिन कोई भी ऐसा काम होगा जो आप ऊपर से किसी सामान को छोड़ दें, वो खुद, खुद गिरेगा तो टूट ही जाएगा। तो कभी भी वर्क होता है तो आपको कोई ना कोई एक्सटर्नल एजेंट आता है, उठा के उसको लेकर जाएगा कहीं ना कहीं।
तो क्वेश्चन में आपको पूछ दिया कि फाइंड द वर्क डन, ऐसा बोला, कुछ ही बोला नहीं है, तो सीधा सीधा मान लेना है कि सिर्फ वर्क डन बोला है तो एक्सटर्नल एजेंट का पूछ रहा है। तो Notes में पेज नंबर 13 के ऊपर में देखिए लिखा हुआ है कि क्वेश्चन में सिर्फ वर्क डन बोल दे, ये नहीं बोले कि इलेक्ट्रिक फील्ड का कि एक्सटर्नल एजेंट का, तो आप लोग मानिएगा कि एक्सटर्नल एजेंट का है, पर्सन का ही है। Notes में लिखा है, अब देख लीजिएगा। चलिए हम लोग क्वेश्चन करते हैं, कुछ अच्छा अच्छा क्वेश्चन करते हैं और सीखेंगे, थोड़ा अपना दिमाग लगाइएगा कि क्वेश्चन कैसे सॉल्व हो रहा है। अब उसके बाद अब जैसे जैसे दिमाग लगाना शुरू कीजिएगा, अब देखिएगा क्वेश्चन का आपका बनने का टेंडेंसी बहुत ज़्यादा होने लगेगा, आपका एप्टीट्यूड क्वेश्चन सॉल्व करने का बहुत ज़्यादा इंप्रूव करेगा। जैसे हम लोग देखते हैं कि एच सी वर्मा का क्वेश्चन है, पेज नंबर, यदि एच सी वर्मा आप लोगों के पास हो तो पेज नंबर 108, 108, उसका क्वेश्चन नंबर 29.3 है। तो इसको बोर्ड पर देखते हैं, इस तरह से क्वेश्चन है किया हुआ। एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, इसके हर कॉर्नर पे एक एक चार्ज रखा हुआ है और ये डिस्टेंस सब दिया हुआ है। क्वेश्चन ऐसे है, three particle each having charge इतना, placed in the vertices of equilateral triangle of side इतना, find the work done by person in pulling them to infinite separation. आपसे क्वेश्चन ये बोल रहा है कि तीनों पे चार्ज रखा हुआ वर्टिसेस पे, सबका डिस्टेंस भी कुछ कुछ दिया है, इन तीनों को फाइंड द वर्क डन, ऐसा क्वेश्चन बोला है, find the work done in pulling them, इन तीनों को खींचना है, pulling them to infinite separation, यानी कि इसको भी खींच के इन्फिनिटी पे, इसको भी खींच के इन्फिनिटी पे और इसको भी खींच के इन्फिनिटी पे कर दें। ऐसा क्वेश्चन बोल रहा है कि इसको भी खींच के इन्फिनिटी पे कर दें, इसको भी कर दें, इसको भी कर दें, तो ऐसा करने में किसी आदमी को, किसी पर्सन को कितना काम करना पड़ेगा। तो चलते हैं फॉर्मूला पे, बाकी कुछ सोचना ही नहीं इधर। वर्क डन बाय पर्सन मतलब एक्सटर्नल एजेंट। यदि क्वेश्चन में कुछ ना बोलता, सिर्फ बोलता कि फाइंड द वर्क डन, तभी भी हम लोग किसको निकालते हैं, पर्सन को ही निकालते, एक्सटर्नल एजेंट को निकालते हैं। और इसका फॉर्मूला है प्लस डेल्टा यू और एक फॉर्मूला है क्यू डेल्टा वी, ये दोनों में से कौन सा लगाएं तो काम हो जाएगा। तो चार्ज का मूवमेंट यदि एक है, एक अकेला चार्ज है, तो इससे बनाना ज़्यादा बेस्ट है, लेकिन दो या उससे ज़्यादा चार्ज मूव करने लगे तो इससे बनाना ठीक रहेगा। इसमें कितना चार्ज मूव कर रहा है, तीन तीन, तो इसमें ये फॉर्मूला काम नहीं करेगा, इससे बनाएंगे U final minus U initial. Final potential कितना है, ये सब फाइनल पोजीशन ये है ना, सबको खींच खींच के कहाँ लेके चले गए, इन्फिनिटी पे लेके चले गए हैं, तो इन्फिनिटी पे कोई पोटेंशियल एनर्जी होता नहीं है, तो ये तो zero minus initial potential, initial तो ये कंडीशन है, इनिशियल तीनों ट्रायंगल के कॉर्नर पे है, तो कितना पेयर बनता है, एक दो तीन, इन दोनों के बीच का एक पोटेंशियल, इन दोनों के बीच का, इन दोनों सब तो इक्वल होगा, इन दोनों के बीच यू होगा, इसके बीच भी यू, सबके बीच यू होगा, तो यहाँ पे लिख देते हैं थ्री यू, यानी answer minus three U, minus three U बराबर K Q Q divided by R, Q Q divided by R. तो जो भी फॉर्मूला आया, जो भी आंसर आया वो कैसा आ रहा है, निगेटिव में। वर्क डन बाय पर्सन कैसा आ गया, निगेटिव में। एक बार बोर्ड पर देख लीजिए, समझ लीजिए।
एक क्वेश्चन और करेंगे, एस सी वर्मा में ही क्वेश्चन है कि एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, एच सी वर्मा के एक्सरसाइज में क्वेश्चन है, इक्विलेटरल ट्रायंगल है, इक्विलेटरल ट्रायंगल के कॉर्नर पे एक एक चार्ज को रखने में, इतना असेंबल करने में कितना काम करना पड़ेगा। यानी कि असेंबल करने का मतलब ये हो गया कि हर ट्रायंगल के कॉर्नर पे एक एक चार्ज को रखना, ऐसे रखने में कितना वर्क करना पड़ेगा। तो ये सोचिए कि इसको रखने से पहले ये सब था कहाँ पे, तो ये बहुत दूर होगा, कहीं कहीं होगा, यहाँ पर तो होगा नहीं। तो शुरू में इनिशियली सब कहाँ पे था, इन्फिनिटी पे, सारा कुछ इन्फिनिटी पे था। तो कह रहा है कि इन्फिनिटी से पकड़ पकड़ के लाकर यहाँ रखना, इन्फिनिटी से पकड़ कर यहाँ रखना, इन्फिनिटी से पकड़ कर यहाँ रखना, तीनों को रख दें तो इसको असेंबल करना बोलते हैं। असेंबल करने के लिए कहाँ से लाना पड़ेगा, बहुत दूर से कहीं से लाना पड़ेगा। तो असेंबल करने में कितना वर्क करना पड़ेगा, ये क्वेश्चन है। तो वर्क किसका वर्क, कुछ नहीं बोला है तो किसका वर्क, पर्सन का या एक्सटर्नल एजेंट का। डेल्टा यू लगाए कि क्यू डेल्टा भी, तीन तीन चार्ज ना है तो डेल्टा यू से बन जाएगा question. Final minus initial, final potential कितना हो जाएगा, फाइनल तो तीन का है, तीन का पेयर है, यही ना फाइनल कंडीशन है, फाइनल यही असेंबल हो चुका, बन चुका। Three U minus initial condition कहाँ था, इनिशियल सब इन्फिनिटी पे रखा होगा कहीं, तो जीरो, यानी ये आंसर जो आया कैसा आया, पॉजिटिव में आया। ठीक है, इसको नोट कर लीजिए, समझ लीजिए। ठीक है, यहाँ पे देखिए के सी वर्मा का क्वेश्चन है, पेज नंबर 123 का 54 नंबर एक्सरसाइज का क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को हम लिख दिए हैं, जिनके पास एस सी वर्मा बुक नहीं होगा वो लोग देख सकते हैं, और ये अच्छा क्वेश्चन है, इसको करना चाहिए, इससे फिर बाद में हम लोग क्वेश्चन बैंक आसानी से कर सकते हैं। इस क्वेश्चन को एक बार देखिए और खुद से सॉल्व कीजिए, वीडियो पॉज करके खुद से सॉल्व कीजिए। ठीक है, तो इसको देखते हैं क्या है क्वेश्चन। कह रहा है कि इतना joule of work has to be done against electric field. ये जो 12 जूल जो वर्क दिया हुआ है, ये कौन सा वर्क है? हम लोग दो तरह का वर्क पढ़े थे, लिखा ना कि 12 joule of work has to be done, ये इतना काम किया गया है। ये बताइए कि दो तरह का वर्क पढ़े थे, एक इलेक्ट्रिक फील्ड का वर्क और दूसरा एक्सटर्नल एजेंट आदमी का। इसमें कौन सा ही वर्क है? तो क्वेश्चन का लैंग्वेज बताएगा। इतना वर्क जो किया जाता है against electric field, electric field जैसे लग रहा हो, इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसा हो, इसके उल्टे डायरेक्शन में पकड़ कर खींचे। अगेंस्ट कहने का मतलब जबरदस्ती कोई बाहर से आके कर रहा है, जैसे कि ये पेन को छोड़ दे तो नीचे जाएगा, ये पेन को छोड़ दे तो नीचे जाएगा, एमजी लग रहा है, लेकिन पेन को ऊपर लेके जाए तो इसको बोलेंगे ग्रेविटेशनल फील्ड के अगेंस्ट लेके जा रहे हैं। तो अगेंस्ट लेके जाएगा कौन? हम लेकर जा रहे हैं एक्सटर्नल एजेंट।
ग्रेविटेशनल फील्ड के अगेंस्ट लेके जा रहे हैं, ऊपर नीचे लग रहा था ऊपर लेके जा रहे हैं, तो कौन काम कर रहा होगा यहाँ? एक्सटर्नल एजेंट। वही चीज यहाँ लिखा हुआ है कि इतना तो काम होता है लेकिन अगेंस्ट इलेक्ट्रिक फील्ड, तो कौन काम करेगा? एक्सटर्नल एजेंट। यानी ये जो वर्क दिया हुआ है किसका दिया हुआ है? ये दिया हुआ है एक्सटर्नल एजेंट का, पर्सन का। कह रहा है आगे क्या, कितना चार्ज दिया हुआ है? चार्ज इतना है, ये क्यू दिया हो, इसको लेकर जाने में, इस चार्ज को लेकर जाया जा रहा है ए से लेकर बी तक। कहाँ से कहाँ लेकर जा रहा है? ए से बी तक। तो कह रहा है कि how much is the potential difference. ठीक है, फॉर्मूला शुरू करते हैं लगाना। Work done by external agent, उसका फॉर्मूला होता है क्यू डेल्टा वी। ये क्यू डेल्टा वी हो गया फॉर्मूला। यहाँ पे क्यू के जगह कितना ले वहां से, zero point zero one. Delta V होता फाइनल माइनस इनिशियल, कहां से कहां गया? ए से बी, बी हो गया फाइनल, तो V B minus V A. ठीक है, वर्क एक्सटर्नल का दिया हुआ कितना? ट्वेल्व जूल। अब यहां से हम लोग करें तो कितना हो जाएगा, V B minus V A बराबर twelve by zero point zero one, ऊपर जाएगा कितना हो जाएगा, twelve hundred volt. V B minus V A, potential का डिफरेंस इतना, आंसर। देख लीजिए एक बार अच्छे से समझ लीजिए। ठीक है, हम लोग जितना भी वर्क डन के बारे में पढ़े सारे थ्योरी को आप लोग रिवाइज कर लीजिए, क्या क्या अभी पढ़े हैं, और उस पर क्वेश्चन का प्रैक्टिस करेंगे। जब तक क्वेश्चन का प्रैक्टिस करेंगे नहीं, हम लोग का कॉन्सेप्ट जो सीखे हैं बिल्कुल क्लियर नहीं होगा। तो हम लोग शुरू करते हैं अपने Booklet का, जिन लोग के पास क्वेश्चन है डाउनलोड किया हुआ, page number twenty one, question number fifty five. Board पे देखिए, पेज नंबर ट्वेंटी वन का क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव। इसको वीडियो पॉज करके खुद से सॉल्व कीजिए, फिर हम सॉल्व करेंगे तो सीखने को मिलेगा, लेकिन पहले खुद से सॉल्व करने का कोशिश कीजिए। और सभी लोग जो वीडियो देख रहे हैं सब लोग इसको सॉल्व करने का कोशिश करेंगे, तभी जाके Physics ठीक होगा, नहीं तो फिर नहीं होगा ठीक। तो ठीक है, शुरू कीजिए, इसको सॉल्व कीजिए। ठीक है, इस क्वेश्चन में जो सबसे काम का चीज़ क्या है, इसमें लिखा है कि दो जूल का वर्क होता है। क्वेश्चन में लिखा है मूविंग चार्ज इतना coulomb by two centimetre, two joule of work is done. ये बताइए कि टू जूल जो दिखा है एक्सटर्नल का वर्क है कि फील्ड का है, इलेक्ट्रिक फील्ड का है? कुछ नहीं लिखा है, बस लिखा है कि दो जूल वर्क होता है। इसका मतलब जब नहीं कुछ लिखा है तो मतलब क्या लेना है हम लोग को, एक्सटर्नल का लेना है। बार बार बोलते हैं कि जब नहीं कुछ लिखा है तो एक्सटर्नल का लेना है। इसका फॉर्मूला ऐसे करेंगे, एक्सटर्नल एजेंट का वर्क का फॉर्मूला होता है क्यू डेल्टा वी। तो इसमें क्या है, एक्सटर्नल एजेंट का वर्क कितना दिया हुआ है, टू, चार्ज कितना लेना है ट्वेंटी, डेल्टा वी यही मांग रहा है कि find the potential difference between points, यानी कि इसी चीज को डेल्टा भी, यही इसी को पोटेंशियल डिफरेंस बोलते हैं, ये चाहिए। तो कितना हो गया डेल्टा भी बराबर टू बाई ट्वेंटी, यानी कि जीरो पॉइंट वन। आंसर हो गया कौन सा, ए।
अभी इस क्वेश्चन में थोड़ा बहुत और आप कर सकते थे जल्दीबाजी, यदि जल्दी में करना चाहें सॉल्व करना तो इस तरह से कर सकते थे। यहाँ से फार्मूला तो यही लिखना पड़ता, पर यहाँ पे चारों ऑप्शन को अभी देखें, बोर्ड पे देखिए चारों ऑप्शन को, चारों ऑप्शन को देखिएगा तो इंटीजर वैल्यू सबका अलग अलग है। और बार बार हम आपको बता रहे हैं इसमें इंटीजर वैल्यू क्या क्या है ऑप्शन का, 1 2 8 5, पॉइंट को छोड़ देंगे तो सब अलग अलग है, सिमिलर तो है नहीं, तो आपको आसानी से हो जाएगा, इसको कुछ नहीं करना है। ये है कितना, 2, चार्ज को 20 नहीं लेना है, 2 ही लेना है, डेल्टा भी खत्म हो गया, कितना हो गया डेल्टा भी 1, यानी 1 वाला जो होगा आंसर होगा, पॉइंट होगा तो होगा वो आंसर होगा, 1 में एक ही डिजिट है, ए आंसर है, तो हो गया आराम से। तो जल्दी करने के लिए ऐसा कर सकते हैं, क्योंकि हमारा आंसर यदि इस टाइप से होता, एक 1, एक 0.1, एक 10, तो तीनों 1 ही है, ये 1, ये भी 1, ये भी 1, तो इस तरह के क्वेश्चन हम लोग नहीं कर सकते, लेकिन सब इंटीजर वैल्यू सबका अलग अलग यदि हो तो हम, हम लोग कर सकते हैं इस चीज़ को। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, पेज नंबर 9, पेज नंबर 9 का 12 नंबर क्वेश्चन, ये IIT 2011 का क्वेश्चन है और इसका ऑप्शन डी को देखना है कि करेक्ट है कि नहीं। ऑप्शन सी हम लोग पहले देख चुके थे, अभी हम लोग ऑप्शन डी के बारे में देखेंगे करेक्ट है या नहीं है। Work done by external force, work done by external force Q delta V, तो कह रहा है कि work done by external force is moving unit positive charge. Unit positive charge का मतलब क्या होता है, 1, यूनिट मतलब 1, पॉजिटिव मतलब प्लस, यूनिट पॉजिटिव मतलब 1, यूनिट पॉजिटिव का हो गया ये तो 1, ये चीज हो गया 1 इंटू फ्रॉम पॉइंट ए इसका पोटेंशियल वी ए है टू पॉइंट बी इसका पोटेंशियल वी बी है, यानी कि ए से बी तक गया है, ए से बी तक गया, फाइनल कौन सा हो गया B, V B minus V A, ये कितना हो गया answer V B minus V A. तो कह रहा है इसमें ऑप्शन में कि the work done by external force in moving a unit positive charge from V A to V B is इतना, ये इतना वर्क होगा, तो वर्क इतना ही ना हुआ, वर्क यही ना हो गया, ये वर्क है यही इतना हो गया, ऑप्शन करेक्ट है। ये IIT का क्वेश्चन था और ये क्वेश्चन आप देख लीजिए, इस ऑप्शन को पकड़ना है कि करेक्ट है कि नहीं, बहुत हार्ड नहीं था, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, बस इसको आप पढ़िए थ्योरी को अच्छे से। जब हम लोग Physics पढ़ रहे हो तो कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छे से करेंगे तो देखेंगे कि Physics अपने आप सॉल्व होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग करते हैं पेज नंबर 44, पेज नंबर 44 का क्वेश्चन नंबर 32, पेज नंबर 44 क्वेश्चन नंबर 32। बोर्ड पे देखिए, ये क्वेश्चन हम लोग पहले भी किए थे पोटेंशियल करने के टाइम, फिर से अभी रिकॉल करना है हम लोग को। कई लोग आप लोग रिवाइज नहीं कर रहे होंगे तो हो सकता है याद ना हो, लेकिन बहुत लोग को हो सकता है कि आप लोग जो रेगुलर वीडियो देखते हैं उन लोग को याद होगा। ये क्वेश्चन को देखिए तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि यहाँ पे potential कितना होगा। ठीक है, यहाँ पे हम लोग पढ़े थे, यहाँ पे potential निकालने के लिए क्या किए थे, ये डिस्टेंस एल है और ये डिस्टेंस टू एल बोल रहा है, तो यहाँ पे potential चाहिए था, यहाँ पे potential चाहिए तो किसके किसके कारण होगा, यदि potential चाहिए होगा तो किसके कारण होगा, एक इसके कारण, एक इसके कारण, दो प्लस में हो जाएगा, एक इसके कारण माइनस में, एक इसके कारण माइनस में, यानी कि आंसर में प्लस और माइनस, ये प्लस और माइनस का डिस्टेंस तो सेम नहीं ना है, ये कितना हो जाएगा दोनों का रूट करेंगे इन दोनों का तो रूट फाइव एल होगा। तो ये डिस्टेंस एल है और ये रूट फाइव, यदि दोनों डिस्टेंस बराबर होता, ये भी एल ये भी एल, तो दोनों तो कट जाता potential, लेकिन कटेगा नहीं, एक इसके कारण होगा, एक इसके कारण होगा, एक इसके कारण होगा, एक इसके कारण होगा। ये जो डिस्टेंस है वही डिस्टेंस ये है। तो हम लोग सबको लिखेंगे तो सॉल्व तो कर ही लेंगे, लेकिन इसको पकड़ने के लिए बोले थे कि ऑप्शन को देख के कैसे करेंगे, एक प्लस के कारण जितना आंसर होगा, एक प्लस के कारण होगा और एक माइनस के कारण भी होगा, यानी कि आंसर में माइनस भी टर्म होना चाहिए। तो माइनस का टर्म कौन सा है, सी ऑप्शन में है। दूसरा कि रूट फाइव होना चाहिए था, यहाँ पे रूट फाइव होगा ना, इसके कारण लिखेंगे तो रूट फाइव, और ये करके आपको दिखाए थे पहले जो वीडियो आप देख लीजिएगा पहले का प्रीवियस वीडियो, उसमें ये रूट फाइव का टर्म होगा। तो रूट फाइव का टर्म है तीन तीन ऑप्शन में ए बी सी, लेकिन माइनस का टर्म किसमें है, माइनस का टर्म, टर्म सिर्फ सी में है, माइनस का टर्म होना भी चाहिए, इसके वजह से माइनस आएगा। तो हम लोग कर लिए थे, बस इसको आपको रिवाइज करा रहे थे। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, पेज नंबर 25 का क्वेश्चन नंबर 31, पेज नंबर 25 का क्वेश्चन नंबर 31, बोर्ड पे देखिए आप, ये क्वेश्चन है इस बार का JEE मेन का, JEE मेन 2019 का इस बार का क्वेश्चन है। तो इसको वीडियो पॉज करके आप लोग खुद से सॉल्व कीजिए। ठीक है, इसमें जो क्वेश्चन बोलता है उसका डायग्राम बनाते हैं, जो क्वेश्चन बोल रहा है उसका पहले डायग्राम बनाते हैं। आप लोगों को भी डायग्राम बनाना चाहिए था। करें four equal point charge Q each are placed in X Y plane at x equal to zero, Y बराबर टू, ये जीरो एक्स बराबर वाई बराबर टू, यानी कि यहाँ पे जीरो टू, यहाँ पे रखा एक चीज को, एक चार्ज को, फिर एक्स बराबर फोर, एक्स बराबर फोर, वाई बराबर टू, यहाँ पे इतना ही दूर, वाई टू है यहाँ पे, ये भी वाई टू ही है, यहाँ का फोर टू, और कहाँ पे four minus two, four minus two, four तो यहीं पे है, माइनस टू नीचे चला गया, माइनस नीचे जाएगा ना, तो ये वाला पॉइंट निकल कर आएगा, यहाँ पॉइंट आएगा, फोर माइनस टू, और फिर चौथा एक पॉइंट को zero minus two, zero minus two, इसके ठीक सामने ये हो गया जीरो माइनस टू। कह रहा है कि four equal point charge Q are placed at, placed are in X Y plane at इतना इतना इतना। कह रहा है कि इन सब कॉर्नर पे एक एक चार्ज को रख दिया गया, तो ऐसे करके हम मिला भी सकते हैं, ऐसे करके मिला लीजिए। ये डिस्टेंस टू है तो ये भी डिस्टेंस कितना हो गया टू, ये डिस्टेंस कितना है फोर, फोर ही ना एक्स कोऑर्डिनेट, तो ये डिस्टेंस फोर है, ये पूरा फोर है, ये डिस्टेंस पूरा का पूरा कितना हो गया फोर, टू टू मिला के फोर, ये ओरिजिन है, ये टू और टू मिला के कितना हो गया फोर, ये भी फोर। आपको लगता है कि स्क्वायर है, और क्वेश्चन बोला है कि इस स्क्वायर के हर एक कॉर्नर पे ये सारे कोऑर्डिनेट पे एक एक चार्ज रखा है, तो यहाँ पे भी क्यू, यहाँ पे भी क्यू, यहाँ पे भी क्यू और यहाँ पे भी क्यू, सब जगह पे एक एक चार्ज कैपिटल क्यू को रख दिया है। जैसे जैसे क्वेश्चन बोलता है बस उतना डायग्राम हम लोग को बनाना, ज़्यादा कुछ नहीं करना। कह रहा है कि चार चार्ज है, एक दो तीन चार, सबको ये कोऑर्डिनेट क्वेश्चन में दे दिया कि ये सब जगह पे रख दिए हैं। तो कोऑर्डिनेट आपको बनाना आना चाहिए कि एक्स एक्सिस पे फोर टू कहने का मतलब फोर इधर और टू ऊपर, तो ये टू और ये टू मतलब ये भी फोर और ये फोर था ही, ये फोर, ये फोर, ये सारा स्क्वायर बन गया। अब देखिए क्वेश्चन क्या बोलता है, the work required to put a fifth charge यानी पांचवा charge at origin of the coordinate system, यानी कि यही इस पॉइंट पे एक चार्ज को लाकर पुट करें, यहाँ रख दें, तो इसमें कितना काम करना पड़ेगा, वर्क कितना वर्क का जरूरत है, कितना वर्क का रिक्वायरमेंट है, ऐसा बोल रहा है, कितना वर्क करना पड़ेगा। ठीक है, शुरू करते हैं करना सॉल्व। हम लोग देखते हैं इसको दो तरह से कर सकते हैं, एक जल्दी और एक जो ट्रेडिशनल मेथड होता है उससे करते हैं, थोड़ा टाइम टेकिंग होता है। तो देखिए हम लोग दोनों तरीका से आपको करके दिखाते हैं। इस चार्ज को यहाँ पे लाया गया है, रखा गया है, पहले कहाँ था ये, तो कहीं और होगा, इन्फिनिटी पे होगा, तो ला के इन्फिनिटी से यहाँ पे रख दिया गया। तो कह रहा है कितना वर्क करना पड़ेगा, वर्क कुछ नहीं बोला है तो किसका वर्क, एक्सटर्नल का। उसका फॉर्मूला दो तरह का फॉर्मूला होता है, एक delta U, Q delta V. Delta U तब होता है जब बहुत ज्यादा चार्ज मूव करे, एक चार्ज मूव करे तो क्यू डेल्टा वी से क्वेश्चन बन जाता है आसानी से। इसमें कितना चार्ज को लेकर आ रहे हैं पकड़ कर, बस अकेला, ये चार चार्ज तो अपने अपने पोजीशन पे है ही सब रखा हुआ, इसको ला नहीं रहे, ये पहले से ऑलरेडी है। एक चार्ज पांचवा है जिसको ला रहे हैं, पांचवा को कहां से लेकर आ रहे हैं, कहीं इन्फिनिटी होगा, कहीं दूर होगा इन्फिनिटी, वहां से लाकर यहाँ पे ला रहे हैं। तो वर्क डन एक्सटर्नल एजेंट का हम लोग लाएंगे क्यू डेल्टा वी, ये फॉर्मूला लगाएंगे क्यू डेल्टा वी। क्यू से कौन सा क्यू, कैपिटल क्यू, डेल्टा वी मतलब V final minus V initial, यही फॉर्मूला है। फाइनल potential कहाँ का है, ओरिजिन का, तो यहाँ लिखेंगे इनिशियल potential कितना हो गया, जीरो। इनिशियल potential, ये चार्ज कहाँ होगा, इनिशियल इन्फिनिटी पे होगा, तो कोई potential इन्फिनिटी पे तो कोई potential ही नहीं होता, ये तो जीरो हो जाएगा इनिशियल। तो फाइनल कितना हो गया, Q into potential at origin, origin पे ना है, यही ना फाइनल पोजीशन, ये ओरिजिन, इस ओरिजिन पे potential कितना होगा। यानी कि पूरा का पूरा क्वेश्चन, ये जो क्वेश्चन है वर्क का क्वेश्चन नहीं रहा अब, अब ये क्वेश्चन रह गया पूरा potential निकालने पे कि ये potential कितना, यदि ये निकल जाए कि ओरिजिन पे potential कोई निकाल ले कि कितना है ये वाला, यानी यहाँ पे potential निकाल ले तो क्वेश्चन सॉल्व। ठीक है, अभी हम लोग देखेंगे कुछ देर पहले अभी एक मेडिकल का क्वेश्चन कर रहे थे, उसमें इसी तरह का स्ट्रक्चर बना हुआ था जिसमें यह था एल और यह था टू एल, और पूछ रहा था कि यहाँ का potential कितना होगा। सेम क्वेश्चन ये हो गया, ओरिजिन का potential यहाँ भी मांग रहा है, ये वर्क का क्वेश्चन ही नहीं रहा, वर्क तो मांगा था लेकिन आगे जब बढ़े तो potential बस रह गया निकालना, यानी ये क्वेश्चन किसका हो गया, सिर्फ potential निकालने का। तो बिल्कुल डिट्टो क्वेश्चन है जैसा वो था, थोड़ा सा चेंज है, जैसे उसमें था plus Q plus Q minus Q minus Q, यहाँ पे प्लस क्यू प्लस क्यू सब वही है। लेकिन आप देखिए जब भी यहाँ पे potential आप लिख रहे हो तो ये डिस्टेंस का जरूरत पड़ेगा, इसके कारण तो टू और इसके कारण ये डिस्टेंस का जरूरत पड़ना है, ये टू है फोर है, तो ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर का स्क्वायर टू का स्क्वायर सिक्सटीन और ये फोर ट्वेंटी, तो रूट अंडर ट्वेंटी, इसमें से फोर इंटू फाइव कर लें इसको, तो फोर का बाहर निकलेगा तो टू रूट फाइव हो जाएगा। तो यहाँ पे जब भी इस पॉइंट पे potential यदि लिखा जाए, ओ पे ओरिजिन पे potential यदि लिखा जाए, यदि potential लिखना हो यहाँ पे, तो एक इसके कारण लिखेंगे और एक इसके कारण लिखेंगे, फिर एक इसके कारण एक इसके कारण, ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस तो सेम होगा, यानी कि एक इसके कारण लिखाएगा और एक इसके कारण लिखाएगा, तो रूट फाइव तो रह ही जाएगा, रूट फाइव तो आएगा ही आएगा। ऑप्शन में जाएंगे और देखेंगे कितने में रूट फाइव है, ऑप्शन में सिर्फ ऑप्शन बी में है रूट फाइव, सिर्फ ऑप्शन बी में रूट फाइव है, तो हमको बनाने का आगे जरूरत नहीं पड़ा, यही आंसर मार देंगे। और आप देख रहे हैं इस चीज को कि क्वेश्चन कोई पूरा बना के भी सॉल्व हो सकता था, लेकिन कोई स्मार्ट लड़का होता यहाँ पे इंटेलिजेंट, इंटेलिजेंट वे में इसको सोचता, तो यहाँ पे लाने में पूछा था कि वर्क कितना करना पड़ेगा, तो इनिशियल इन्फिनिटी पे था, तो बाद में बस potential ही ना चाहिए होता है, वर्क यदि निकालना है तो potential का डिफरेंस होता है, यानी यहाँ का potential चाहिए होगा और यहाँ का potential में टू एंड फोर हो तो रूट फाइव का टर्म आना, आना ही आना है, तो एक आंसर हो जाता, तो बिना बनाए भी इसको सॉल्व कर लेते। लेकिन जब बनाना है तो इसको सॉल्व पूरा करना है, तो potential यहाँ पे लिख, लिखते हैं कितना होगा, इसको लिखेंगे यहाँ पे रख देंगे, तो यहाँ पे potential लिखते हैं कितना होगा, वी ओ, इसी को निकालना है, तो यहाँ पे लिखिए V at O, potential at O, इसके कारण जितना होगा उसका डबल कर लेंगे, तो इसके कारण पोटेंशियल हो जाएगा के क्यू बाई ये डिस्टेंस टू, क्यू बाई टू, और इसको डबल करेंगे क्योंकि यहाँ भी है क्यू, यही डिस्टेंस यहाँ पे भी है, इंटू टू कर लिए, प्लस इसके कारण पोटेंशियल कितना हो जाएगा के क्यू बाई ये वाला डिस्टेंस कितना है two root five into two कर दें, क्योंकि एक इसके कारण एक इसके कारण, तो डबल कर लिए, टू से टू, टू से टू, के क्यू को कॉमन कर लेंगे, के क्यू को कॉमन कर लें तो one plus one by root five, के बराबर कितना हो जाएगा one by four pi epsilon naught. इसको डाल दें <clears throat> यहाँ पे, इस चीज़ को पोटेंशियल को यहाँ पर लेकर आके डाल दीजिए यहाँ पे इस फार्मूला में, तो आंसर आ गया के क्यू स्क्वायर, क्यू स्क्वायर हो गया one plus one by root five, के के जगह कितना one by four pi epsilon naught, यानी कि आंसर हो गया बी। देख लीजिए इतना करने का जरूरत भी नहीं था, आप डायरेक्ट सोच सकते थे कि रूट फाइव का टर्म है, तो आपको सॉल्व हो जाता। ठीक है, हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, पेज नंबर 17 का क्वेश्चन नंबर 25, पेज नंबर 17 का क्वेश्चन नंबर 25। बोर्ड पे देखिए क्वेश्चन, ये JEE मेन 2009 का है, JEE मेन 2009 का क्वेश्चन है, इसको वीडियो पॉज करके खुद से सॉल्व कीजिए। ठीक है, तो देखते हैं इसमें क्वेश्चन पूछ रहा है work done, work done in moving 100 electron from P to Q. Work done किसका, कुछ क्वेश्चन में बोला नहीं, मतलब किसका, एक्सटर्नल एजेंट का। क्यू डेल्टा वी, ठीक है, क्यू कितना लेना है, क्यू है 100 इलेक्ट्रॉन। तो अभी हम यहाँ पे आपको बताते हैं तरीका कि कैसे क्वेश्चन जल्दी बनेगा। आप लोग तो बनाए होंगे एक बार, अपना अपना तरीका से बनाए होंगे, क्वेश्चन जल्दी कैसे बनेगा वो पहले आपको बताते हैं। यहाँ पे ऑप्शन को देखिए तो two two four, two point two four है, टू पॉइंट टू फोर का दो ऑप्शन है, एक प्लस में एक माइनस में। दूसरा है 9.6 का एक प्लस में और एक माइनस में। तो इससे हमको क्लू मिल गया कि यानी कि डाटा आपको आंसर आना चाहिए, प्लस और माइनस आपको देखना है कि क्या आएगा, और दूसरा ये देखना है कि 224 आएगा कि 96 आएगा। यानी यही पॉइंट को आपको नहीं देखना है, पॉइंट का और टेन टू द पावर कितना आएगा इसको ध्यान नहीं देना है, क्वेश्चन को जल्दी बनाना है। तो जी जो चीज़ हम सिखाना चाहते हैं यदि सीख लें आप, तो देखिए कि कितना फास्टली कैलकुलेशन होता है। जैसे इसमें क्यू दिया हुआ है, क्यू कितना दिया है चार्ज, मूविंग 100 इलेक्ट्रॉन, तो 100 इलेक्ट्रॉन यही चार्ज है, ये 100 कितना के बराबर हो गया, हम लोग बस रफ कैलकुलेशन कर रहे हैं, एग्जैक्ट नहीं कर रहे हैं, इंटीजर अलग अलग ना, 224 है, 96 है, दो तरह का है। तो यहाँ पे हम लोग, हम लोग पहले भी सीख चुके थे, ये जीरो का काउंट नहीं करेंगे, 1 मानेंगे। और इलेक्ट्रॉन का चार्ज कितना होता है, one point six into ten to, ten to the power minus ninety, तो इसको भी काउंट नहीं करेंगे, जीरो का काउंट नहीं करेंगे, इसको काउंट नहीं करेंगे। यहाँ पे 16 है, 1.6 है, तो इसको 16 लिखेंगे चार्ज को। ये जल्दी बनाने के लिए बता रहे हैं कि कैसे फास्ट कैलकुलेशन सीख जाते हैं हम लोग। तो यहाँ पे Q बराबर 100 इलेक्ट्रॉन लेना है तो यहाँ पे 100 का जीरो खत्म किए, इसको खत्म किए, 1.6 पॉइंट को भी खत्म किए, 16 लिए। और चूंकि इलेक्ट्रॉन माइनस चार्ज होता है, ये माइनस ना चार्ज होता है, तो यहाँ पे माइनस ले लिए। अब हो गया डेल्टा वी, डेल्टा वी मतलब वी फाइनल, वी कितना है Q माइनस वी पी, P से लेकर Q तक गए हैं, P से Q तक, तो Q हो गया फाइनल। Q का potential कितना है, Q का माइनस फोर और P का है potential टेन, ये हो गया कितना माइनस फोर्टीन, ये माइनस फोर्टीन है और ये माइनस सिक्सटीन है, माइनस माइनस गया, ये हो गया सोलह इंटू फोर्टीन। अब इसका कैलकुलेशन करना है तो कैलकुलेशन को भी इजी बना सकते हैं, इसमें से एक घटाते हैं, इसमें एक बढ़ाते हैं, इसमें से एक घटाएंगे तो प-, फिफ्टीन, इसमें एक बढ़ा लिए तो ये भी फिफ्टीन, और फिफ्टीन फिफ्टीन का टू टू फाइव होता है। कौन सा आंसर हो गया, टू टू फाइव के आसपास, दो सौ पच्चीस के आसपास, दो सौ पच्चीस के आसपास दो सौ चौबीस है, और ये प्लस में है कि माइनस में, प्लस में, यानी प्लस वाला आंसर हो गया कौन सा, सी, इसका आंसर हो गया सी। ठीक है, हम लोग आगे का क्वेश्चन करने से पहले हम लोग थोड़ा सा और एक्स वाई जेड एक्सिस के बारे में जानते हैं, उसके बाद क्वेश्चन करना शुरू करेंगे। जैसे ये हो गया एक्स एक्सिस, ये हो गया वाई एक्सिस और ये हो गया जेड एक्सिस। इसको अच्छे से देख लेंगे। ये हो गया एक्स वाई, इसको एक्स वाई प्लेन बोलेंगे। ये हो गया एक्स एक्सिस, ये हो गया वाई एक्सिस, इसको एक्स वाई प्लेन बोलते हैं। ये हो गया जेड एक्सिस, ये हो गया प्लस जेड और नीचे कर दें <clears throat> तो ये हो गया माइनस जेड। ये हो गया एक्स वाई जेड। अभी हमको माइनस एक्स दिखाना है, माइनस एक्स दिखाना है तो ऐसे दिखाएंगे, ये हो गया माइनस एक्स। माइनस वाई दिखाना है तो इधर वाला मेरे तरफ वाई था तो ये हो गया माइनस वाई। माइनस जेड दिखाना है तो ये प्लस जेड है तो ये हो गया माइनस जेड। तो अभी आपको हम बोर्ड पे एक कोऑर्डिनेट देते हैं, इसको बताना है कि किधर होगा। जीरो जीरो ए और जीरो जीरो माइनस ए, इन दोनों का मतलब आपको बताना है। कोऑर्डिनेट बना रहे हैं आपको फिर से, देखिए यहाँ पे ये हो गया एक्स, ये हो गया वाई, ये हो गया जेड और ये हो गया माइनस जेड। तो ऊपर वाला कोऑर्डिनेट कहाँ पे हो गया, जीरो जीरो ए, जीरो मतलब एक्स जीरो वाई जीरो और जेड बराबर ए। तो हम कहेंगे ऐसा, ये चीज है एक्स एक्सिस तो ये हो गया जीरो एक्स का, ये है वाई एक्सिस तो इसका जीरो यहाँ हो गया, और जेड में कितना जाना ए, तो जेड में ऊपर जाना है यहाँ, तो इस कोऑर्डिनेट को यहाँ वाले पॉइंट को बोलेंगे जीरो जीरो ए, और ये है जीरो जीरो माइनस ए मतलब नीचे में, माइनस ए मतलब जेड कहाँ पे होना चाहिए, माइनस में होना चाहिए, यानी इस एक्सिस में नीचे जाएं तो इस पॉइंट को हम लोग बोलेंगे, इस पॉइंट पे बोलेंगे zero zero minus, zero zero minus ए, ठीक है। ये कोऑर्डिनेट बताइए कितना हो जाएगा, Minus A zero zero, zero A zero, ये दोनों को बताना है कि कहाँ पे होगा। डायग्राम फिर से हम बना रहे हैं, ये थ्री डायमेंशनल डायग्राम है, घर पे आप प्रैक्टिस करके देख लीजिएगा इसको। एक्स वाई जेड एक्सिस, ठीक है, जिसका इसका जरूरत पड़ेगा जिधर रखेंगे हम लोग। जैसे कि यहाँ पे क्या है, वाई और जेड जीरो है, तो वाई ये हो गया और जेड ये हो गया, दोनों जीरो है, यहीं पर रहेगा। अब एक्स माइनस है तो एक्स तो माइनस इधर होता है, तो ये हो गया माइनस, यानी माइनस ए मतलब कहने का पॉइंट कहाँ पे चला गया, यहाँ पे माइनस ए हो गया। ये होता प्लस ए और ये हो गया माइनस, यानी इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट बोलना हो तो बोलेंगे इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट एक्स बराबर जीरो, नहीं सॉरी एक्स बराबर माइनस ए, वाई बराबर जीरो और जेड बराबर भी जीरो। इसका कोऑर्डिनेट बताइए कैसा होगा, एक्स बराबर जीरो तो यहाँ, यहाँ चले आए, वाई बराबर ए तो वाई तो इधर है तो वाई बराबर ए यहाँ आ गए, जेड बराबर कितना है जीरो तो यहीं पर रुक गए, यानी कि इस चीज का कोऑर्डिनेट कहाँ पे हो गया, इस पॉइंट पे हो गया। अब फिर से देख लेते हैं एक साथ डायग्राम, इसका कोऑर्डिनेट कहाँ पे हो गया, एक्स बराबर माइनस ए है तो एक्स बराबर माइनस ए, इसका कोऑर्डिनेट वाई बराबर कितना ए तो वाई बराबर ए, तो ये हो गया इसका कोऑर्डिनेट यहाँ पे और इसका कोऑर्डिनेट यहाँ पे। तो ये अच्छे से देख लीजिए, प्लस एक्स माइनस एक्स, ये वाई ये जेड। तो सारा कोऑर्डिनेट आपको समझाने का हम कोशिश किए हैं। अब इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन है, उस क्वेश्चन को आप खुद से सॉल्व कीजिए, देखिए हो पाता है कि नहीं। Page number three, page number three का क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, पेज नंबर थर्ड का क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है। बोर्ड पे देखिए, ये है IIT एडवांस 2007 का क्वेश्चन, ये IIT का क्वेश्चन है 2007 का क्वेश्चन। वीडियो को पॉज करके एक बार खुद से सॉल्व करने का कोशिश कीजिए, वीडियो को पॉज कीजिए और खुद से इसको सॉल्व कीजिए। ठीक है, इसको हम लोग डायग्राम बनाते हैं जैसे बोलता है question. X axis, Y axis, Z axis. फिर से बना लेते हैं, एक बार देख लेते हैं। ये हो गया एक्स एक्सिस, ये हो गया वाई एक्सिस, ये हो गया जेड एक्सिस। तो वाई एक्सिस जो मेरे तरफ है, अंदर की तरफ है, इसको दिखाना थ्री डायमेंशनल डायग्राम को दिखा नहीं सकते प्लेन पे, तो वाई एक्सिस को ऐसे दिखा दिए। लेकिन आपस में सबका एंगल कितना है, 90 डिग्री है। X axis, Y axis, Z axis, ऊपर में प्लस जेड तो नीचे में माइनस जेड, दाहिने साइड प्लस एक्स तो बाएं साइड माइनस एक्स। ठीक है, अभी इसमें क्या बोलता है क्वेश्चन में, कह रहा है कि positive and negative point charge of equal magnitude are kept at इतना इतना। तो positive and negative point charge, plus को कहाँ पे रखा है, zero zero A by two, यानी कि जेड में कितना है ए बाई टू, जेड में ए बाई टू जाना है, यहाँ पे रखा है प्लस चार्ज को, और नेगेटिव को रखा है कितना पे, जेड बराबर minus A by two, Z बराबर माइनस ए बाई टू इधर आएगा, यहाँ पे माइनस क्यू को रखा है, ये प्लस क्यू को, यहाँ पे माइनस क्यू को। ये डिस्टेंस कितना बोलता है ए बाई टू, ये डिस्टेंस को कितना भी बोला जा रहा है, ये भी ए बाई टू, इसको बोलते हैं माइनस ए बाई टू, इसको प्लस ए बाई टू, लेकिन डिस्टेंस तो ये ए बाई टू ही ना है दोनों, ये दोनों डिस्टेंस ए बाई टू ही है, ऐसा डायग्राम बोल रहा है, इस तरह का डायग्राम बोल रहा है। आगे बढ़ते हैं, अब कह रहा है work done by electric field, यानी क्लियर कर दिया है कि वर्क डन किसका, इलेक्ट्रिक फील्ड का। इलेक्ट्रिक फील्ड का वर्क डन का फॉर्मूला माइनस डेल्टा यू या फिर माइनस क्यू डेल्टा वी। कह रहा है कि work done by electric field when another positive point charge is move from x equal to minus a, x equal to coordinate क्या दिया, माइनस ए जीरो जीरो, मतलब एक्स बराबर कितना, माइनस ए, एक्स बराबर माइनस ए मतलब यहाँ माइनस ए कहने का मतलब यहाँ, यानी लेकिन ये डिस्टेंस कितना होगा, ये ओरिजिन से इधर जाते हैं तो माइनस बोलते हैं, लेकिन ये डिस्टेंस कितना है ए, माइनस ए तो इसको बोले, इस पॉइंट को बोलेंगे, लेकिन डिस्टेंस कितना होगा ए। और उसके बाद कहाँ कर रहा है y बराबर है जीरो ए जीरो, यानी y बराबर है, तो y बराबर है इधर चलेंगे तो ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, ये भी ए, ये डिस्टेंस ए और ये भी डिस्टेंस कितना हो गया, ये भी डिस्टेंस ए ही है। तो कह रहा है कि कितना को लेके जा रहे हैं कि the work done by electric field when another positive point charge, तो कोई भी प्लस चार्ज को, प्लस चार्ज को यहां से लेकर यहां गए हैं तो कितना काम करना पड़ेगा, ये क्वेश्चन है। यहां से यहां लेकर गए हैं तो कितना काम करना पड़ेगा। तो यहां पे देखिए तो work done by electric field बराबर फार्मूला होता है minus Q delta V, minus Q V final minus V initial, यही फार्मूला होता है, ठीक है। यहाँ का potential हम लोग बताइए कि यहाँ का potential कितना होगा, वी आई कितना होगा। यहाँ का potential इनिशियल है, ये पॉइंट इनिशियल है और यहाँ से यहाँ लेकर गए हैं तो ये पॉइंट फाइनल है, तो यहाँ का potential चाहिए। तो ये बताइए इसके ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस बराबर है क्या? देखिए ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस बिल्कुल सेम है, ये डिस्टेंस ये डिस्टेंस बराबर है और दोनों में कॉमन है, दोनों का ये और इधर ए बाई टू, इधर भी ए बाई टू, यानी कि ये दोनों का डिस्टेंस बराबर है, ठीक है। प्लस क्यू के कारण जो potential होगा माइनस क्यू क्यू के कारण वही potential होगा, यानी दोनों खत्म होकर potential कितना हो जाएगा, जीरो।
यानी इस पॉइंट का इनिशियल potential कितना होगा, जीरो होगा। इसलिए जीरो होगा क्योंकि ये और ये डिस्टेंस बराबर है, इसलिए ये दोनों दूरी भी बराबर होगा, लेकिन प्लस क्यू है और यहाँ माइनस क्यू है तो potential खत्म। जब यहाँ पे जाके चेक करेंगे तो ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस फिर से बराबर हो जाएगा और यहाँ भी potential कितना हो जाएगा, जीरो, ये भी potential जीरो हो जाएगा। आंसर कितना आ जाएगा, जीरो। अब देखिए बहुत लोग हैं जो इसको नहीं समझ पाए होंगे कि ये दोनों डिस्टेंस बराबर फिर से कैसे हो जाएगा, तो इसको फिर से हम डायग्राम बना के दिखाते हैं। यहाँ बोर्ड पे देखिए डायग्राम को फिर से, ये हो गया X axis, X axis, Y axis, sorry Y axis, Z axis. अभी कौन सा पॉइंट है, यहाँ पे प्लस ए है, ये ए बाई टू ऊपर की तरफ है, ये ए बाई टू है मतलब ये प्लस क्यू और ये है माइनस ए बाई टू। यहाँ पे अच्छे से देखते हैं, इस पॉइंट को लोकेट करते हैं। ये ए बाई टू, ये माइनस ए बाई टू नीचे की तरफ, ये ए बाई टू, ये माइनस ए बाई टू। यहाँ पे चार्ज है प्लस क्यू और यहाँ पे चार्ज है माइनस क्यू, यहाँ पे प्लस क्यू, यहाँ पे minus Q, plus Q minus Q कर लिए लोकेट। उसके बाद एक्स में माइनस एक्स एक्सिस में कितना जाना है, ए, माइनस एक्स एक्सिस ये हो गया, प्लस एक्स एक्सिस है तो ये माइनस हो गया। माइनस एक्स एक्सिस में कितना जाना है, माइनस एक्स एक्सिस में कितना जाना है, ए जाना है, माइनस एक्स एक्सिस में ए जाना है, ए। अब ये दोनों दूरी डिस्टेंस कितना है, ये A by two, A by two है, प्लस क्यू माइनस क्यू। तो यहाँ पे हम लोग चेक करें, यहाँ पे ये मान लेते हैं कि डिस्टेंस ए है, ये डिस्टेंस ए है, तो ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस क्या होगा, बराबर हो जाएगा। ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस सेम है, तो ये प्लस क्यू माइनस क्यू है, तो ये डिस्टेंस सेम होने के कारण potential कितना हो गया यहाँ पे, जीरो। अब कह रहा है दूसरा वाई में कितना जाना, ए, वाई कितना, वाई, वाई कौन सा है, वाई ये है, इसमें ए गए हैं, तो जिसमें जैसे इसमें ए गए थे इसमें वैसे वैसे इसमें वाई एक्सिस में ए गए हैं, ये प्लस क्यू है और नीचे माइनस क्यू, तो ये डिस्टेंस इधर देखिए, ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस फिर से बराबर हो रहा है, ये दोनों डिस्टेंस। इसी चीज को यहाँ बता रहे हैं कि ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस बराबर है, प्लस से भी और माइनस से भी, प्लस से ये डिस्टेंस और माइनस से ये डिस्टेंस दोनों के दोनों बराबर है, इसलिए इसके कारण और इसके कारण potential यहाँ भी जीरो हो जाएगा, प्लस के कारण और माइनस के कारण जीरो हो जाएगा। डायग्राम में इसको दिखाना संभव नहीं था क्योंकि थ्री डायमेंशनल डायग्राम है, लेकिन ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस बराबर होगा क्योंकि वाई एक्सिस है, वाई एक्सिस के डायरेक्शन में है ए, तो प्लस के कारण वाई माइनस के कारण दोनों डिस्टेंस सेम है, यानी यहाँ भी potential जीरो, तो यहाँ भी potential जीरो, एक्स में यहाँ भी जो पॉइंट था और यहाँ भी potential जीरो, तो इनिशियल और फाइनल potential जीरो हो गया, दोनों potential जीरो हो गया, ये भी जीरो ये भी जीरो, दोनों potential जीरो हो गया, तो आंसर कितना हो गया, जीरो हो गया, आंसर सी हो गया। देख लीजिए बोर्ड पे, इसका आंसर सी हो गया।
ठीक है, हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। पेज नंबर 46 का क्वेश्चन नंबर 46, पेज नंबर 46 का क्वेश्चन नंबर 46, ये है NEET का, मेडिकल का पूछा हुआ 2007 का क्वेश्चन है। तो इसको वीडियो पॉज करके एक बार खुद से सॉल्व कीजिए, फिर हम बताएंगे। अब एक बार खुद से सॉल्व कीजिए। तो क्वेश्चन में देखिए डायग्राम इसी तरह का बना हुआ है, आप डायग्राम देख सकते हैं क्वेश्चन में। क्वेश्चन में कह रहा plus Q and minus Q are placed at point A and B. यहाँ पे प्लस क्यू को रखा है और बी पे रखा है माइनस क्यू को। और क्या बोलता है क्वेश्चन, डिस्टेंस टू एल, यानी कि इन दोनों के बीच का डिस्टेंस टू एल है। ये डिस्टेंस बोलता है क्वेश्चन में टू एल है। जैसे जैसे बोलता है वैसे वैसे काम करते हैं। ए और बी पे चार्ज को रखा है प्लस क्यू माइनस क्यू, दोनों के बीच का डिस्टेंस है टू एल। आगे क्वेश्चन बोलता है C is the mid, mid point between A and B, इन दोनों के बीच का ये मिड पॉइंट है, इसका मतलब ये डिस्टेंस एल और ये भी डिस्टेंस एल। ठीक है, आगे कह रहा है the work done in moving a charge plus Q along semi circle C R D, मतलब इस रास्ता से होकर जाए सेमी सर्किल तो कितना वर्क करना पड़ेगा। सी आर डी कोई रास्ता है तो यहाँ से किसी चार्ज को पकड़े यहाँ से और उठाकर इस रास्ता से सेमी सर्किल से होकर यहाँ लेकर पहुँचे हैं, तो सेमी सर्किल है तो ये रेडियस हो गया, ये एल है, यही ना दूरी हो गया, सेंटर को इसको मान के किया गया, ये एल है तो ये भी डिस्टेंस कितना हो गया एल। तो किसी चार्ज क्यू को यहाँ से यहाँ लेकर गया है तो यहाँ पे ये हो गया इनिशियल पोजीशन, और यहाँ से यहाँ लेकर गया है तो ये हो गया फाइनल पोजीशन, और चार्ज को इस रास्ता से होकर लेकर गए हैं किसी चार्ज क्यू को। तो क्वेश्चन देख लीजिए एक बार, यही है क्वेश्चन। क्वेश्चन को आप पढ़ के खुद से देखिए क्या है बोल रहा है, फिर से पढ़िए। कह रहा है कि plus Q minus Q are placed at point A and B, plus Q और माइनस क्यू को ए एंड बी पे रखा है, दोनों का बीच का डिस्टेंस टू एल है, सी उसका मिड पॉइंट है, ठीक है, तो ये एल और ये भी एल। कह रहा है कि इसको सेंटर मान के एक सर्किल जैसा खींचा गया, सेमी सर्किल, तो ये एल है तो ये भी एल होगा, रेडियस होगा। कर एक चार्ज क्यू को सी से इस रास्ता से सी आर डी मतलब इस रास्ता से होकर यहाँ पहुँचा दिया, तो कह रहा है यहाँ से यहाँ पहुँचा दिया तो सीधा नहीं जाके इस रास्ता से गया है, तो पूछ रहा है कि कितना वर्क करना पड़ेगा, the work done in moving charge. तो वर्क डन कुछ बोला नहीं है तो किसका निकालेंगे, एक्सटर्नल एजेंट का। लिखा ना कि वर्क डन किसका पूछा नहीं, तो एक्सटर्नल एजेंट का। चार्ज कितना मूव कर रहा है, एक या दो या तीन, तो बस अकेला एक चार्ज मूव कर रहा है, तो ये फॉर्मूला हो जाएगा Q delta V, delta V मतलब V final, V final minus V initial, V final V initial. Final potential इस पॉइंट का है, इनिशियल पोटेंशियल इसका है, इन दोनों निकाल दे तो काम हो जाएगा, ठीक है। इनिशियल चाहे तो यहाँ वी डी भी लिख सकते हैं फाइनल के लिए वी डी और इनिशियल के लिए वी सी। अभी सी पॉइंट पे पोटेंशियल चाहिए, सी पॉइंट पे पोटेंशियल चाहिए तो किसके किसके वजह से, ये तो चार्ज चल रहा है ना, इसके कारण नहीं चाहिए, इस तो लिखा ही गया है। यहाँ पे पोटेंशियल यही ना दो चार्ज दिख रहा है, तो एक इसके कारण और एक पोटेंशियल इसके कारण, ये दो के कारण पोटेंशियल निकालेगा तो सी का आंसर कितना हो जाएगा, जीरो। सी का पोटेंशियल कितना हो जाएगा, जीरो। बढ़िया से देखिए, सी का सिर्फ हमको पोटेंशियल चाहिए तो ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस तो दोनों बराबर है, तो प्लस क्यू और माइनस क्यू के कारण डिस्टेंस बराबर है तो जीरो हो गया। डी चाहिए, डी का पोटेंशियल, डी का पोटेंशियल आपको निकालना है तो किसके कारण, एक इसके कारण होगा और एक प्लस क्यू के कारण होगा यहाँ पे। तो अच्छे से देखिए, क्वेश्चन को जल्दी यदि बनाना है तो उसके लिए आपको ट्रिक बता रहे हैं सोचने के लिए। यहाँ पे पोटेंशियल चाहिए तो एक इसके कारण और एक इसके कारण, प्लस क्यू के कारण बहुत दूर है वो और माइनस क्यू के नजदीक है, तो यानी इसका इन्फ्लुएंस ज्यादा होगा, तो यहाँ का जो पोटेंशियल आएगा वी डी वो कैसा आएगा, निगेटिव में आएगा। ये आ जाएगा माइनस क्यू बाई एल और इसके कारण निकालेंगे तो plus Q L L L यानी plus Q by three L आएगा। ये नजदीक ना है, माइनस क्यू वाला नजदीक है तो इसके कारण आंसर आएगा ज्यादा माइनस वाला, यानी माइनस में आएगा पोटेंशियल, तो ये माइनस में आएगा, यानी वर्क आंसर आएगा माइनस में, जो वर्क होगा माइनस में होगा। माइनस का ऑप्शन देखिए कितना है, माइनस का बस एक ही ऑप्शन है सी, आंसर हो गया, आगे नहीं सॉल्व करेंगे। लेकिन फिर भी पूरा बनाना है तो यहाँ से कर सकते हैं, पूरा का पूरा सॉल्व करते हैं। Q into V D, D का पोटेंशियल चाहिए, डी का पोटेंशियल एक इसके कारण एक इसके कारण, तो इसके कारण पोटेंशियल निकालना हो इसके कारण तो लिखेंगे K Q by L L L three L minus इसके कारण के, के तो रहेगा ही, के यहाँ भी रहेगा, के क्यू बाई एल, इसमें जो कॉमन होता है बाहर कर लेंगे, K Q by L, K Q Q by L common हो गया, ये हो जाएगा one by three minus one, यानी कि ये चीज़ हो जाएगा इधर का कहीं लिख लेंगे K Q Q by L, और ये हो गया कितना, माइनस टू बाई थ्री। ये one by four pi epsilon naught होता है, one by four pi epsilon naught, सब कुछ कर लीजिए, one by four pi epsilon naught Q Q by L, आगे में माइनस टू बाई थ्री, ये खत्म होगा टू से और ये सिक्स हो जाएगा नीचे में, देख लीजिए minus Q Q by six answer. इतना करने का जरूरत नहीं है, यहाँ से पता चल जाएगा कि वी डी निकालना है, डी पे पोटेंशियल, तो माइनस क्यू का इन्फ्लुएंस ज़्यादा होगा, प्लस क्यू का कम होगा, तो निगेटिव आंसर आएगा। ये चीज़ निगेटिव में आएगा तो बस एक ही ऑप्शन है, आप पकड़ सकते थे। इसको देख लीजिए आप बोर्ड पे। ठीक है, आप लोग घर से कीजिएगा कुछ क्वेश्चन और उसके लिए होमवर्क आप ले लीजिए। और पेज नंबर 44 का क्वेश्चन नंबर 33 बोर्ड पे डिस्प्ले भी हो रहा है। पेज नंबर 44 का क्वेश्चन नंबर 33 आपके पास क्वेश्चन होगा तो उससे सॉल्व कर लीजिएगा, बोर्ड पे भी देख सकते हैं आप। इसको घर पे करना है और देखना है सॉल्व होता है कि नहीं। ये मेडिकल का क्वेश्चन है, 2010 का NEET का क्वेश्चन है। एक और क्वेश्चन आप लोग ले लीजिए घर से करने के लिए, पेज नंबर 47 का 53, पेज नंबर 47 का क्वेश्चन नंबर 53, ये है मेडिकल का, ये भी 2005 का क्वेश्चन। एक और क्वेश्चन हम लोग करते हैं, पेज नंबर 18, पेज नंबर 18 का क्वेश्चन नंबर 32, पेज नंबर 18 का क्वेश्चन नंबर 32। ये तीन क्वेश्चन होमवर्क के रूप में है, पहले इन सब क्वेश्चन को सॉल्व कर लीजिए, फिर धीरे धीरे आप देखिएगा कि वर्क डन किस तरह से निकाला जाता है, आपका कमांड काफ़ी हो जाएगा और क्वेश्चन खुद ब खुद सॉल्व होगा। तो ठीक है, जो भी क्वेश्चन दिए हैं इसको होमवर्क के रूप में आप इसको सॉल्व कीजिए। <clears throat> नहीं सॉल्व होता है तो कमेंट कीजिए कि आपको क्या प्रॉब्लम हो रहा है, और सॉल्व हो जाता है तो वही बताइए कि आपको ईजिली सॉल्व हुआ है कि या फिर लॉन्ग मेथड में आप गए हैं। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि आप लोग से हो ही जाएगा क्वेश्चन। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।